Hello and welcome to all, आपका smartelite में बहुत बहुत स्वागत है। ये हमारी वीडियो science lesson plan पर बेस्ड है। अगर आपको साइंस की और lesson plan चाहिए तो आप ऊपर आई बटन पर क्लिक कर कर प्ले लिस्ट में सर्च कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करिए और अगर आप चैनल में नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। और आपको किसी पर्टिकुलर टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। तो आइए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं।
क्लीन होना चाहिए और टू द पॉइंट होना चाहिए। तो उससे क्या होता है, जो एक्सटर्नल वगैरह आते हैं, अगर आप फाइनल बना रहे हैं तो उन पर एक अच्छा इंप्रेशन जाता है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, टॉप पर हेडिंग लिखते हैं lesson plan, और lesson plan के साथ में आप नंबर ज़रूर मेंशन करिएगा। यहाँ पे जैसे आपका lesson, lesson plan number 1 है, 2 है, जो भी आपका सीक्वेंस चल रहा हो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर मेंशन कर दीजिएगा। उसके बाद जो हम लिखते हैं, हमारी कुछ जनरल इन्फॉर्मेशन लिखते हैं, जैसे हमारा नाम, स्कूल नेम जिसमें हमने इंटर्नशिप करी हो, subject, topic, date, duration, period, class और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हम यहाँ पर मेंशन कर देते हैं। और अगर आपके कॉलेज के अकॉर्डिंग थोड़ा सा कुछ अलग फॉर्मेट है तो आप उसके हिसाब से इसको एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद जो हमारी हेडिंग आती है वो है जनरल ऑब्जेक्टिव। इसके अंदर हम क्या करते हैं, टॉपिक में जो हमारा सब्जेक्ट रहता है, जैसे साइंस सब्जेक्ट है तो उसमें बच्चों को क्यों पढ़ाया जा रहा है, वो उनके सिलेबस में क्यों इंक्लूड किया गया है, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पर 4 टू 6 पॉइंट्स में क्या कर देते हैं, मेंशन कर देते हैं। उसके बाद जो हमारी हेडिंग आती है वो है स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव। स्पेसिफिक होना चाहिए बिल्कुल, जैसे टॉपिक है हमारा Clinical Thermometer, तो उसमें बच्चे क्या पढ़ेंगे, कौन-कौन से टॉपिक पढ़ेंगे, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे 4 टू 6 पॉइंट्स में क्या कर देते हैं, इंक्लूड कर देते हैं। उसके बाद जो हमारी नेक्स्ट हेडिंग आती है वो है प्रीवियस नॉलेज। प्रीवियस नॉलेज मतलब इस टॉपिक से रिलेटेड बच्चे को प्रीवियस क्लास में या प्रीवियस चैप्टर में क्या-क्या पता है, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे करेंगे। किस ऑब्जेक्ट हॉट और कोल्ड होते हैं, उनको हम कैसे मेजर करते हैं, Thermometer से मेजर करते हैं कि अगर कितना ठंडा है या कितना गर्म है तो Thermometer क्या होता है, ये सब, ये सब चीज़ें, टेम्परेचर क्या होता है, ये सब चीज़ें उनको हम यहाँ पे मेंशन कर देंगे। फिर आता है हमारा टीचिंग एड्स। टीचिंग एड्स में जो जो एड्स हम यूज़ कर रहे हैं पढ़ाते वक्त, model chart, black board, chalk, duster, roller board, जो आप यूज़ कर रहे हैं वही चीज़ें यहाँ पे मेंशन कर दीजिएगा। या ओरिजिनल हम Thermometer ला के बच्चों को दिखा दें तो वो चीज़ें आप यहाँ पर मेंशन कर दीजिएगा। उसके बाद जो हमारी नेक्स्ट हेडिंग आती है वो है इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन में हम क्या करते हैं, बच्चा, बच्चों का जो प्रीवियस नॉलेज होता है, उसने जो पहले पढ़ चुके हैं, क्या पढ़ा है उस टॉपिक में, उससे रिलेटेड हम कुछ क्वेश्चन करते हैं और उस, उसको क्या करते हैं प्रेजेंट नॉलेज पे, मतलब आज जो हम पढ़ाने वाले हैं उस तक कनेक्ट करके एक लिंक डेवलप करते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया how do whether an object is cold और हॉट। हमें कैसे पता चलेगा कि कोई ऑब्जेक्ट हॉट है या कोल्ड है, तो बच्चे बोलेंगे टच करके या हम Thermometer से चेक करके भी बोल सकते हैं। तो वो सारे पॉइंट लिख दिए। फिर हमने यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे उनको कुछ क्या कर दिए, कुछ एग्जाम कुछ दे दिए कि इनमें बताओ कौन सा हॉट है और कौन सा कोल्ड है। तो बच्चे उसमें क्या कर देंगे, यहाँ पर टिक लगा देंगे या बता देंगे, तो उसमें रिस्पॉन्स हो गया। फिर टेम्परेचर क्या होता है, टेम्परेचर बताता है कि कितनी कोई चीज़ गर्म है या ठंडी है। फिर उनसे पूछ लिया कि find out how hot an object really is. तो हम अगर किसी को बताना है कितना हॉट है या कितना कोल्ड है तो कैसे पता लगा सकते हैं, तो उसके टेम्परेचर से बता सकते हैं। अगर ज़ीरो डिग्री है तो ठंडा है, फिफ्टी डिग्री है तो गर्म है, हमें पता है पहले से ही। तो फिर हमने उनसे क्वेश्चन पूछ लिया कि कौन सा डिवाइस यूज़ करते हैं, उनका उसका नाम बता दो। हमने पहले ही बता दिया कि Thermometer हम यूज़ करते हैं टेम्परेचर को कैलकुलेट करने के लिए। तो फिर Thermometer क्या होता है, वो कैसे वर्क करता है, वो उनके लिए क्या हो जाएगा, एक प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन हो जाएगा क्योंकि उन्हें वो पता नहीं है। फिर हम लिख देंगे स्टेटमेंट ऑफ टॉपिक कि आज हम क्या पढ़ने वाले हैं। Today we will study about clinical thermometer. हम Clinical Thermometer के बारे में आज पढ़ने वाले हैं। उसके बाद जो हमारी नेक्स्ट हेडिंग आती है वो है प्रेजेंटेशन पार्ट। प्रेजेंटेशन पार्ट में क्या होता है, हम जो टॉपिक है उसको डिटेल में एक्सप्लेन करते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक टेबल बना रखी है, उसके चार कॉलम है। फर्स्ट कॉलम में हम लिखते हैं टीचिंग पॉइंट्स, टीचर क्या पढ़ा रहे हैं, इंट्रोडक्शन दे रहे हैं, डिफाइन बता रहे हैं या कुछ कन्वर्जन बता रहे हैं या इसके एसआई यूनिट बता रहे हैं, तो वो सारी हेडिंग हम यहाँ पर मेंशन करते हैं। फिर उसको डिटेल में एक्सप्लेन जो भी कर रहे हैं वो सारी चीज़ें यहाँ आ जाएगी। और इसमें आएंगे स्टूडेंट्स के रिस्पॉन्स, स्टूडेंट क्या रिस्पॉन्स देते हैं वो सारी चीज़ें यहाँ आएगी। उसके बाद लास्ट है हमारा ब्लैक बोर्ड वर्क। ब्लैक बोर्ड पे टीचर क्या क्या लिख रहे हैं वो सब चीज़ें इसमें हम मेंशन कर देते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे क्या करा है, कुछ इंट्रोडक्शन दे दिया है कि कब डेवलप हुआ था Thermometer, किसने किया था, पहले यूज़ कब हुआ था, ये सब चीज़ें मैंने इसमें थोड़ा सा डाल दी है। उसके बाद Thermometer की डेफिनेशन, Thermometer की क्या होता है, Clinical Thermometer कहाँ यूज़ किया जाता है, बॉडी टेम्परेचर मेजर करने के लिए जो Thermometer यूज़ किया जाता है वो क्या होता है, हमारा Clinical Thermometer होता है। यहाँ पे एक छोटी सी हमने क्या कर दी है, फ़ोटो भी लगा दी है, जैसे आप ये बड़े से फ़ोटो में भी देख सकते हैं इसको कि ये कैसा दिख रहा होगा। फिर पार्ट्स ऑफ Thermometer, अब आप देख रहे हैं Thermometer के अलग अलग पार्ट्स या अलग अलग लेवलिंग है आपको, तो उसमें क्या क्या है, ठीक है, एक लॉन्ग नैरो ट्यूब होती है ग्लास की, यहाँ पे आपको दिख रही होगी ऐसी एक ग्लास की ट्यूब होती है। फिर यहाँ पे स्टार्टिंग में क्या है, एक बल्ब है जिसको, जिससे टच करते हैं हम हमारी बॉडी को, तो उससे टेम्परेचर मेजर करता है। फिर यहाँ पे एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर आपको दिख रहा होगा जिसमें क्या फिल होता है, मर्क्यूरी फील्ड होता है। फिर यहाँ पे स्केलिंग भी रहती है जिससे हम पता लगा सकते हैं कि कितना डिग्री टेम्परेचर है, क्या है, ये सब चीज़ें हम उससे पता लगा सकते हैं। और मर्क्यूरी अगर आपको दिख नहीं रहा होगा तो आप उसको क्या करो, Thermometer को रोटेट करो जब तक आपको एक शाइनिंग मर्क्यूरी उसमें विजिबल ना हो जाए। फिर स्केल ऑफ Thermometer किस स्केल पे मेजर करते हैं, तो जनरली हम डिग्री सेल्सियस पर उसको मेजर करते हैं या फ़ारेनहाइट पे भी करते हैं इसको हम मेजर। तो जनरली किस रेंज में कैलकुलेट करता है Clinical Thermometer, तो 35 डिग्री सेल्सियस से 42 डिग्री सेल्सियस ये इसकी रेंज होती है। इसके बीच का ये टेम्परेचर क्या करता है, जनरली मेजर कर लेता है। इसके पहले के और इसके बाद के मेजर करने के लिए हमारे जो Thermometer यूज़ होते हैं वो दूसरे टाइप के होते हैं, वो Clinical Thermometer नहीं होते। और अगर हम बॉडी का रूम टेम्परेचर, बॉडी का नॉर्मल टेम्परेचर की बात करें तो वो कितनी होती है, 36.9 डिग्री सेल्सियस और 98.4 डिग्री फ़ारेनहाइट। आपने जनरली देखा होगा अगर बुखार आता है तो हम बोलते हैं अगर हमारे पास डिग्री सेल्सियस वाला है तो 36 से अगर ऊपर जाता है तो बोलते हैं इनको बुखार है, ये है ना, तो हम देखते हैं जनरली मेजर करके। या फिर हम अगर फ़ारेनहाइट वाला होता है तो 98 से अगर ऊपर जाता है तो बोलते हैं बुखार है, वरना बुखार नहीं है। तो ऐसे करके हम मेजर कर सकते हैं। और कभी-कभी मर्क्यूरी की जगह क्या किया जाता है, अल्कोहल का भी यूज़, कलर्ड अल्कोहल, ठीक है, नॉर्मल उसमें कलर डालते हैं ताकि हमें जो टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है वो क्या हो जाए, उसमें विजिबल हो जाए। फिर अब हम Thermometer यूज़ कर रहे हैं तो उसके साथ क्या-क्या प्रिकॉशन लेने पड़ते हैं, ठीक है। अक्सर Thermometer को वॉश करना है क्योंकि आप क्या कर रहे हैं, एक तरीके से किसी का बॉडी टेम्परेचर चेक कर रहे हैं, तो उसके अंदर जो इन्फेक्शन होगा या कोई ऐसे अगर उनको फीवर है तो उनके अंदर जो वायरस होंगे वो Thermometer पे आ सकते हैं। तो अगर आप किसी दूसरे के लिए यूज़ कर रहे हैं तो क्या करें, उसे प्रॉपरली वॉश करें, पहले यूज़ करने के पहले भी और यूज़ करने के बाद भी, ठीक है। और हमेशा मर्क्यूरी लेवल चेक करें। सपोज करो आप किसी का अगर टेस्ट किया मर्क्यूरी लेवल ऑलरेडी हाई है, 37 पे है, ठीक है, तो और अगर दूसरे का करा तो आपको लगेगा इनको भी फीवर है, तो इसलिए हमेशा उसको लो डाउन करें पहले, उसकी जो 35 तक कम से कम, और अगर फ़ारेनहाइट है तो 97 तक करें, उसके बाद ही उसको यूज़ करें, ठीक है। Thermometer को अगर आप रीड करना चाहते हैं, क्योंकि अगर मर्क्यूरी है तो वो चमकती है, शाइन करती है, अगर आपने, आपने उसको टेढ़ा रखा तो उसकी रीडिंग भी आपको ऊपर नीचे दिख सकती है, तो बिल्कुल आई साइड पे रख के उसको क्या करें, रीड करें।
ठीक है, और जो उसका बल्ब होता है, जो सबसे आगे होता है Thermometer के यहाँ पर, उसको पकड़ के ना रखें। क्यों? क्योंकि आपका बॉडी टेम्परेचर कुछ अलग है, आपने किसी और का लिया है तो उसका बॉडी टेम्परेचर अलग है। तो अगर आप उसी जगह से पकड़ेंगे जहाँ से हम उसको मेजर कर रहे हैं, कि बल्ब से ही मेजर होता है, तो वो भी उसमें रीडिंग में फ्लक्चुएशन आ सकती है। उसको बहुत केयर से रखें क्योंकि जनरली ग्लास का बना हुआ होता है, इसलिए वो अगर ब्रेक हो सकता है तो उस और उसको किसी हार्ड चीज़ से, हार्ड वगैरह चीज़ है तो उससे दूर रखें, अगर टकरा गया तो ज़रा से में फूट सकता है। ठीक है, और जो मेडिकल में यूज़ किए जाते हैं थर्मामीटर्स, उसको अल्कोहल से वॉश किया जाता है। ठीक है, वॉश करने के लिए अल्कोहल का यूज़ किया जाता है ताकि उसमें जितने भी कीटाणु वगैरह है वो सब मर जाए। फिर कंक्लूजन हम देख लेते हैं, हमने क्या क्या पढ़ा। हमने Thermometer को पढ़ा, इसको इस, इस Thermometer को हम Clinical Thermometer को डॉक्टर्स Thermometer भी बोलते हैं, क्योंकि जनरली डॉक्टर्स इसका क्या करते हैं, यूज़ करते हैं, या फिर हम मेडिकल Thermometer, क्योंकि मेडिकल पर्पज़ के लिए यूज़ हो रहा है, इसलिए हम बोल सकते हैं इसको डॉक्टर्स Thermometer या मेडिकल Thermometer भी बोल सकते हैं। इसकी रेंज अभी हमने पढ़ी थी 35 से 42 डिग्री सेल्सियस, और जो हमारा नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर होता है वो 36 डिग्री सेल्सियस और 98.4 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। तो ये हमारा कंक्लूजन हो गया। उसके बाद आता है हमारा रिकैपिचुलेशन पार्ट, उसमें मैंने यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस डाल दिए हैं। और उसके बाद आता है हमारा होमवर्क पार्ट। होमवर्क पार्ट में भी मैंने यहाँ पे कुछ दो तीन क्वेश्चन डाल दिए। और लास्ट में आती है हमारी सिग्नेचर लाइन। सिग्नेचर हमें यहाँ पे तीन, तीन, तीन लोगों के करवाने हैं। सुपरवाइज़र, जो आपके सुपरवाइज़र रहेंगे उनके साइन, प्रिंसिपल के साइन और स्टूडेंट टीचर या प्यूपिल टीचर भी आप लिख सकते हैं जो कि आप खुद हैं। तो यहाँ पे आपके हो जाएंगे सुपरवाइज़र के साइन, प्रिंसिपल के साइन और आपके खुद के सिग्नेचर यहाँ पर हो जाएंगे। और इसी के साथ हमारा lesson plan क्या होता है, एंड होता है।
प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आपका कोई डाउट हो या कोई सजेशन हो तो कमेंट ज़रूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching.